दोस्तों जब हम किसी वेबसाइट को विजीट करते हैं तब एक चीज देखकर काफी हैरान रह जाते हैं उस वेबसाइट पर आपके सामने ऐसी चीजों की एड दिखने लगती है जो आपने कुछी समय पहले Amazon जैसी online shopping वेबसाइट पर सर्च की थी हम दंग रह जाते हैं इस वेबसाइट को कैसे पता चला कि मेरा इंट्रेस्ट क्या है इसे कैसे पता चला कि मैं कौन सी चीज खरिदना चाहता हूँ दोस्तो पहली बार आपके साथ जब ऐसा हुआ होगा तब आपने सोचा होगा कि सायद ये एक इत्तिफाक है लेकिन हर बार ऐसा होने पर हम insecure फिल करते हैं आखिर ये website जिस पे ना ही तो मैंने कोई personal information share की है वो मेरा इंट्रेस्ट कैसे जानती है क्या ये कोई trap है इंटरनेट पर एसी चीज़ों को देखकर हम गबरा जाते हैं लेकिन दोस्तो गबराने की कोई जरूद नहीं है इसके पीछे भी एक logic है हेलो फ्रेंड्स हमारे चैनल लोजिकल अन्बोक्सिंग पर आपका स्वागत है दोस्तो हम किसी भी website को विजिट करने के लिए गूगल के थ्रू ही जाते हैं यानी हमारी सारी इंटरनेट गती विदियो के बीच में कही ना कहीं गूगल तो है ही इसी लिए गूगल हर website पर advertisement दिखाता है जिसके लिए गूगल ने सारी websites जो एड दिखा कर पैसा कमाना चाहती है उन्हें Google AdSense से link किया हुआ है Google AdSense Google का एक ऐसा function है जो advertisement का ही काम करता है दोस्तों यहाँ पर आपको एक और चीज़ बताना चाहूंगा आपको भी यह doubt काफी बार आता होगा कई सारी websites free में blogs information share करती है बीना मतलब के इतनी information कोई क्यों share करना चाहेगा तो दोस्तों यहाँ पर free कुछ नहीं है यह advertisement ही इन websites की income का main source है और इतनी बड़ी company Google वो भी इन advertisement से ही पैसा कमाती है अब actually होता यह है कि जब आप Amazon Flipkart जैसी online shopping किसी website पे कुछ चीज सर्च करोगे तब आप उस website को बता रहे हो कि अभी मुझे यह चीज purchase करने में interest है तब company यह चीज़े आपको बार बार दिखा कर लुबाना चाहती है और क्योंकि यह online shopping website भी अपने चीजों की advertisement गूगल के थ्रू ही करती है आप जब भी किसी और website को विजिट करोगे यह गूम फीर के सारी चीज़े advertisement के थ्रू आपके सामने बार बार दिखेगी गूगल आपको वही चीज़े बार बार दिखाता रहेगा आज के competitive world में इस तरह की advertisement सबसे effective साबित हुई है तो दोस्तों यह था हमारे interest की चीज़े हर website के उपर advertisement के रूप में दिखने के पीछे का logic आज के वीडियो में बस इतना ही अगर आपका कोई doubt या suggestion हो तो नीचे ज़रूर comment कीजिए यह हमें continuously improve करते रहने में help करता है इसी के साथ कीजिए like and share हमारे इस वीडियो को और हाँ अपने दोस्तों के साथ share करना मत बुलिएगा हमारी नई वीडियो की जानकारी पाने के लिए इस logo पे click करके channel को subscribe कर लिजे और साथ में दीखने वाली गंटी को भी जरूर दबाईए जो आपको channel के updates देती रहेगी हम ऐसी ही अनों की logical unboxing लाती रहेंगे आगे मिलेंगे कुछ इसी तरह की interesting information के साथ तब तक के लिए take care of yourself